जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, सावन में करो इस महामंत्र का जाप। जो मैं मंत्र आप लोगों को देने वाली हूँ इस वीडियो में, वो मंत्र है सबसे बड़े मंत्र और उनको महामंत्र कहा जाता है। और इस मंत्र का जाप अगर आप पूरे सावन करते रहेंगे तो आपका तीसरा नेत्र, जैसे कि सावन एक या दो महीने का बता रहे हैं कि दो महीने का इस बार लग रहा है सावन, तो जैसे कि आप इस मंत्र का जाप लगातार करेंगे तो पंद्रह बीस दिन के अंदर अंदर ही आपका तीसरा नेत्र खुल जाएगा। तीसरी आँख जो है आपकी शक्ति की, वो अपने आप ही खुलने लग जाएगी। जैसे ही खुलेगी तो आपको कैसे पता चलेगा वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो पूरी जानकारी के साथ ही आप लोगों के लिए मैं ये वीडियो बनाकर लाई हूँ। तो चलिए दोस्तों, बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जैसा कि दोस्तों चार जुलाई से सावन लग रहे हैं, ठीक है, इतना तो आपको पता ही है। और आगे भी मैं आपको और जानकारी देती रहूँगी कि आपको व्रत कैसे करने हैं बाबा भोलेनाथ के, अगर उनके साथ माता काली के भी रखना चाहते हैं तो और भी अच्छी बात है। एक साथ ही आप आ, मतलब एक व्रत में ही आप दोनों के व्रत रख सकते हैं। कैसे, पूरी जानकारी आगे भी मैं आपको देती रहूँगी। फ़िलहाल हम बात करेंगे सावन में आप लोगों को मैं एक मंत्र देने जा रही हूँ। एक नहीं, कम से कम दो या तीन मंत्र हैं जो कि महामंत्र है, माता काली के भी हैं और बाबा भोलेनाथ के भी हैं। तो महामंत्र ऐसे हैं मंत्र जो आप लोग जिसका जाप करेंगे तो आपका तीसरा नेत्र इन पूरे सावन में, यानी कि जितने दिन सावन चलेंगे उससे पहले पंद्रह बीस दिन में आप लोगों के तीसरा नेत्र खुल जाएगा। और खुल जाएगा तो आपको कैसे पता चलेगा वो मैं आपको आगे बताऊंगी। अभी हम आपको बताते हैं पहले मंत्र के बारे में। तो आप लोगों को पहले सावन वाले दिन से स्टार्ट करना है, धरती के स्थान पर बैठकर ही मंत्र का जाप करना है और वो भी खुले में जाप करना है, जैसे कि ऊपर से आसमान दिखना चाहिए। या तो आप अपनी छत पे बैठ के इस मंत्र का जाप करें, या फिर इसको नदी किनारे बैठ के, गंगा जी हो, जमुना जी हो, वहाँ पर बैठ के इसका जाप करें, या तो फिर आप लोग इसका जाप कई ऐसी जगह पर करें जहाँ पर आपको बैठने का भी स्थान मिले और जहाँ पर ऊपर से खुला हो, ठीक है। तो आपको करना क्या है, पहले मैं आपको मंत्र बता देती हूँ। तो मंत्र ध्यान से सुन लें। मंत्र ये तो आपको पता ही होगा, भोले बाबा का महामंत्र जो है ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। इस मंत्र का जाप भी आपको ज़रूर करना है, क्योंकि पूरे सावन में ये मंत्र जितने भी भक्त हैं, ज़्यादातर भोले बाबा के भक्त इसी मंत्र का जाप करते हैं। तो आप लोगों को भी खुले में इस मंत्र का जाप करना है। खुले में कैसे, मैंने अभी आपको बताया कि आपको छत के स्थान पर बैठ के करना है या फिर किसी नदी के किनारे। तो मैं आपको काली माता का भी महामंत्र बता देती हूँ, जिस मंत्र को करने से आप लोगों को और भी ज़्यादा शक्तियाँ प्राप्त होएगी। तो काली माता का मंत्र है क्लीन क्लीन कामाख्या क्लीन क्लीन नमः, क्लीन क्लीन कामाख्या क्लीन क्लीन नमः, क्लीन क्लीन कामाख्या क्लीन क्लीन नमः। ये वाला मंत्र है जो कि कामाख्या माता का है, काली माता का है, एक ही मंत्र है। आप देखो माँ कामाख्या का करोगे माता काली प्रसन्न होएगी और कामाख्या माता भी आपसे प्रसन्न होएगी। पर ये जो मैंने आपको मंत्र बताए हैं ये महामंत्र है, माता कामाख्या का महामंत्र है, काली माता का महामंत्र है और जो बाबा भोलेनाथ का मंत्र बताया वो भी महामंत्र है। महा का मतलब तो समझते ही हो, सबसे बड़ा मंत्र जो सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है। तो इस मंत्र को आपको खुले स्थान पे बैठ के करना है, यानी कि धरती के स्थान पे करना है, ऊपर से खुला होना चाहिए, आसमान दिखना चाहिए, तब आपको इस मंत्र का 108 बार सुबह जाप करना है और 108 बार आपको शाम को करना है। दो टाइम आप पूजा करेंगे सावन में और उसी टाइम आपको मंत्रों का जाप करना है, ठीक है। तो दिन छुपने से पहले आपको करना है मंत्र का जाप, यो मत सोचना कि रात हो जाए तब करेंगे, दिन छुपने से पहले आपको इस मंत्र का जाप करना है। तो आप लोगों को जितना आप इस मंत्र का जाप करेंगे तो आपको ढेर सारी शक्तियाँ प्राप्त होएगी। देखो बाबा भोलेनाथ की होएगी, भोलेनाथ के दूतों की होएगी, माता काली की होगी, माता काली की योगिनियों की होगी और माता कामाख्या की होगी। माता कामाख्या के साथ जितनी शक्ति विराजमान है उन सब की शक्ति आप लोगों को प्राप्त होने वाली है। और जैसे ही आपको प्राप्त हो जाएगी तो पहले आपको बाबा भोलेनाथ के दर्शन होंगे सपने के माध्यम में, दूसरी ओर माता काली के दर्शन होंगे सपने के माध्यम में, तीसरी ओर माता कामाख्या के दर्शन होंगे। माता कामाख्या की योनि दिख सकती है या तो फिर आपको माता कामाख्या का मंदिर दिख सकता है। तो कभी भी इस तरीके से आपको सपना दिख जाएगा बीच में, तो जैसे ही दिख जाएगा तो समझ लो कि आपका तीसरा नेत्र खुल चुका है। जिस मंत्र के बारे में मैं आपको बता रही हूँ इसी मंत्र का आप लोगों को जाप करना है, वो भी सावन सावन, जब तक सावन चलने वाले हैं। तो जैसे कि मैंने सुना है दो महीने के सावन है, ठीक है। अब लोग सब जितने भी लोग हैं वो एक महीने का मनाएंगे, तो आप भी एक महीने का ही सावन मनाना, दो महीने का मत बनाना। तो मंत्र का जाप आप लोगों को वैसे ही करना है जैसे मैंने बताया है। दो अगरबत्ती लगा देना जब मंत्र का जाप स्टार्ट करोगे, और फिर लगा के अपना मंत्र करते रहो ध्यान में बैठ के। तो ये तीन मंत्र, दो मंत्र मैंने आपको बताए हैं, ठीक है। इन दो मंत्र में से आपको दोनों का ही करना है, ओम नमः शिवाय का भी, क्लीन क्लीन कामाख्या क्लीन क्लीन नमः, इस मंत्र का भी। तो दोस्तों आप लोग इस मंत्र को करके देखो, आपका तीसरा नेत्र पंद्रह से बीस दिन के अंदर अंदर खुल जाएगा, आपको शक्तियाँ प्राप्त हो जाएगी। बस आप लोग इस मंत्र का जाप करके देखो, आप फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप, खुश रहे आपका।